दिव्यांग बना आईकॉन तो सुग्गा मुसहरी में शुरू हो गया रामलगन सुगम शिक्षा केंद्र। सरकार शिक्षा के माध्यम से लोगों के विकास के लिए लगातार प्रयास कर रही है, जिसका सार्थक परिणाम भी दिख रहा है। इसके बावजूद आज भी कई ऐसे गांव हैं जहां बच्चों को समुचित शिक्षा नहीं मिल पाती। ऐसा ही एक गांव है बखरी प्रखंड का सुग्गा मुसहरी, जहां जहां के शिक्षा व्यवस्था के अभाव में बच्चे शिक्षा ग्रहण नहीं कर पाते थे। लेकिन सब कुछ सरकार के भरोसे नहीं हो सकता, इसके लिए समाज और सामाजिक कार्यकर्ताओं को भी आगे आना होगा। इस गांव को मॉडल गांव बनाने के लिए काम कर रही विश्व माया चैरिटेबल ट्रस्ट ने एक बेहतरीन प्रयास किया है। सुग्गा मुसहरी के दिव्यांग महादलित रामलगन सदा को अपना आइकॉन मानने वाले इस ट्रस्ट ने मॉडल गांव बनाने के लिए पहले सर्वेक्षण किया, जिसमें शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में काफ़ी खामियां नजर आईं। इसके बाद अब गांव में रामलगन सुगम शिक्षा केंद्र शुरू कर दिया गया है, जहां की प्रत्येक दिन विद्यालय समय से पहले सुबह में चार चार शिक्षक बच्चों को मुफ्त पढ़ाएंगे। विश्व माया चैरिटेबल ट्रस्ट के द्वारा बुधवार को रामलगन सुगम शिक्षा केंद्र का शुभारंभ किया गया। इसके साथ ही बच्चों के बीच शैक्षिक शैक्षणिक सामग्री का भी वितरण किया गया। इस मौके पर बड़ी संख्या में बच्चे एवं अभिभावक उपस्थित थे। इस केंद्र के शुरू होने से क्षेत्र में शिक्षा से वंचित बच्चे जो आर्थिक रूप से कमजोर हैं, उनको मदद मिलेगी। केंद्र को सुचारू रूप से चलने में शिक्षक के रूप में मनीष कुमार का सहयोग मिलेगा। मुरारी झा एवं संतोष मिश्रा के प्रभार में इस केंद्र का शुभारंभ किया गया है। संस्था के अध्यक्ष डॉक्टर रमन कुमार झा ने बताया कि रामलगन उन तमाम लोगों एवं बच्चों के लिए आईना है जो परिस्थिति को कोसते रहते हैं, उनको रामलगन से सीख लेने की आवश्यकता है। बताया जा रहा है कि तीन सौ छियासठ लोगों की आबादी वाले इस महादलित मोहल्ला में कोई विद्यालय नहीं है। बगल के मुसहरी में विद्यालय है, लेकिन वहां के बच्चों के शिक्षा की कोई आधारभूत व्यवस्था नहीं है, जिसके कारण बच्चे सिर्फ नामांकन पंजी में ही शिक्षा ग्रहण करते हैं। ऐसे में इस महादलित मोहल्ला में शुरू किया गया सुगम शिक्षा केंद्र महादलित परिवार के बच्चों में शिक्षा की जागृति।